वीडियो में बात कर लेते हैं Patel Engineering की, क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। तो Patel Engineering में आप देख रहे हो कि स्टॉक में एक कंसिस्टेंट फॉल देखने को मिल रहा है कुछ समय से। ओवरऑल स्टॉक ने जो रिसेंटली हाई दिया था जून में, यहाँ कहीं 74 के आसपास था, फिर इसमें कुछ करेक्शन आया because काफ़ी तेज़ी से ये रिटर्न्स देखने को मिले थे अपन को। जब मार्केट फॉल हुआ था इलेक्शन के दौरान उस टाइम पे इसमें जब तेज़ी आई, रिकवरी आई तो 48% 15 डेज में, उसके बाद एक पुल बैक था। ओवरऑल नॉर्मली स्टॉक चल रहा था, यहाँ पे फिर से ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट दिया था बट सस्टेन नहीं कर पाया because यहाँ पे ये गैप डाउन ओपनिंग हुई फिर because इसमें एक अनइवन न्यूज़ थी। अब यहाँ पे स्टॉक में एक कंसिस्टेंट ट्रेंड लाइन बनती हुई नजर आ रही है। ये ओवरऑल इसी ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा है। जब भी ट्रेंड लाइन के करीब आता है एक रिवर्स देखने को मिलता है। लास्ट सेशन में भी सेम सिनेरियो रहा, स्टॉक ने कोशिश तो करी 62 तक but same day reversal, near breakout था बट हो नहीं पाया। अब स्टॉक में जो भी मूव रहेगा कि स्टॉक अगर ये ट्रेंड लाइन तोड़ता है तो ये वीकनेस में जाएगा, 58 का लेवल अगर ब्रेक होता है तो ये वीकनेस दिखाएगा because overall यहाँ से जो ट्रेंड लाइंस बनती हैं ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट क्रिएट करती थी हर बार। सेम एज it is ये लेवल टूटता है तो ये वीकनेस दिखाएगा और नेक्स्ट सपोर्ट फिर स्टॉक में जो अपने लिए रहेगा वो रहेगा यहाँ पे 55 के इस जोन के करीब, 55 या फिर उसके नीचे रहेगा अपना 53 का ये लेवल। तो दो लेवल अपने नीचे के लिए सपोर्ट में है। अगर बाय एनी मीन्स ये टूटता है तो डेफिनेटली 55 का लेवल तो ये टेस्ट करते हुए नजर आने वाला है फिर। और अगर ये नहीं हो रहा है तो स्टॉक अपना नियर ब्रेकआउट है। तो अगर ऊपर की दिशा पे कोई बाय करना चाहता है तो ये सही टाइम है Patel Engineering को अक्वायर करने के लिए because stock में जो रिसेंट फॉल आया उसमें काफ़ी करेक्ट हो गया स्टॉक, यहाँ पे 20% फिर से करेक्ट हो चुका है और डेफिनेटली जब स्टॉक करेक्ट हो जाता है तो एक बड़ी उम्मीद रहती है कि अब और ऊपर चलने की संभावना रहेगी। यहाँ पे आर, आप आर एस आई पर नज़र डालें डेली टी एफ पे तो काफ़ी ज़्यादा करेक्ट है नीचे की दिशा में। Same as with weekly T F पे भी अगर आप नज़र डालते हैं तो ये भी काफ़ी करेक्ट हो चुका है, फ्लैट नोट पे चल रहा है फिलहाल के लिए यहाँ फोर्टी नाइन फिफ्टी के अराउंड। तो ओवरऑल ये एक स्टॉक अच्छा है, आपको अपनी वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हो, पोर्टफोलियो में अगर ऐड करना है, because आने वाले समय में ये स्टॉक आपके जो रिटर्न्स जैसे आपके कहीं बिगड़ जाते हैं तो ये लो पे है स्टॉक। आने वाले समय में जब ये तेज़ी पकड़ेगा यहाँ से और अब समय के लिए ऊपर के लिए जब ये पकड़ेगा यहाँ से तेज़ी तो 25% में आपको 75 के आंकड़े दिख सकते हैं, 25-26%। तो आपके जो भी लॉसेस किसी और स्टॉक में हुए ये आपके पूरे कर सकता है because ऐसे stocks कम मिलते हैं जो इस लो पे करेक्टेड हो जाएं और शॉर्ट टर्म में फिर से करेक्शन के बाद फिर से चलने के लिए तैयार हैं। तो यहाँ पे अगर ब्रेकआउट होता है तो जो भी बायर आएगा, अगर ब्रेकआउट हो रहा है तो यहाँ रिटेस्टिंग फिर से होगी डेफिनेटली। ब्रेकआउट के बाद रिटेस्टिंग पे आप बाय कर सकते हैं, या फिर अगर इसी जोन पे सस्टेन ले रहा है तो आने वाले दिनों में इसको आप देख सकते हैं। ओवरऑल I hope यहाँ पे मैंने Patel Engineering पे अच्छे से समझा दिया है। ये कुछ अपना ऊपर वाली ट्रेंड लाइन है, ये एज ऑफ रेजिस्टेंस की ट्रेंड लाइन है, जब भी इसके करीब आता है एक सेल ऑफ देखने को मिलता है। ई एम एस के अकॉर्डिंग अगर आप देखें स्टॉक में तो एक बड़ा यहाँ पे रिजेक्शन देखने को मिल रहा है, 20, 50 और 100 डे ई एम ए निकलने नहीं दे रहे हैं यहाँ पे। ये जब भी इसके करीब जाता है रिजेक्शन आता है तो यहाँ पे ब्रेकआउट होगा, जब ये ई एम ए सस्टेन होंगे तो जो तेजी रहेगी स्टॉक में वो अपनी 64 के बाद ही आएगी। तो 64 तक तो ये थोड़ा कंसोलिडेट कर सकता है, उसके बाद फिर इसमें तेजी आएगी और इसमें बड़े मूव आएंगे 70 के बाद।
और ओवरऑल यहाँ पे स्टॉक अभी लो ऑन डिप है तो बाय ऑन डिप आप कर सकते हो उसमें, बिकॉज ये एक सही मौका है जहाँ पे Patel Engineering में आपको एड ऑन भी करना चाहिए जो लोग ऊपर के लेवल पे फंसे हैं। आई होप यहाँ पे मैंने Patel Engineering अच्छे से समझा दिया, क्लियर कर दिया। एक चीज़ और बता दूं, मैं लाइव मार्केट में ट्रेडिंग सेशंस भी लेता हूँ सुबह दस बजे से एक बजे तक और शाम नौ बजे। ये शेड्यूल मंडे टू फ्राइडे चलता है, तो आप यहाँ पे QUERIES क्लियर करने के लिए लाइव सेशन में इंटरेक्ट हुआ करें, बिकॉज लाइव सेशन में इंटरेक्शन काफ़ी अच्छा होता है। कमेंट्स के रिप्लाई मैं कम देता हूँ, इसीलिए लाइव इंटरेक्शन के लिए आपको इंसिस्ट करता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.